जैंहें दोप्रों नमस्कार आज हम बात करेंगे वैरिको सिल पना ओपरेशन आप कैसे ठीक कर सकते हैं अगर आप बिना ओपरेशन वैरिको सिल को ठीक करना चाहते हैं इस वीडियो को अन्ताग देखे सबसे पहले मैं आपको यह बताना चांगा कि वेरिकोसिल क्या होता है अगर आपके अंड़कोष की नसों में वाल्ब खराब होने से नसों में खून रुप जाता है नसों में ब्लड जम जाता है या नसे नीली पढ़ जाती है और नसों को छूने से फिल्पलापन मैसूस होता है तो आपको वेरिकोसिल हो सकता है दूसरा सबसे बड़ा कारण जिब में हैवी एक्सरसाइज करने से वजन उठाने से जटका लगने से या बाइक या साइकर चलाने पर जटका लगने से अगर आपकी नसे फूल गई है या अंड को छोटा बड़ा हो गया है तो आपको वेरिकोसिल हो सकता है अगर आपको इन में से किसी भी प्रकार्पी कोई समस्या नजर आती है तो आप अपने नजदीक के डागिनोस्टिक सेंटर पर जाका एक स्कॉर्टम अल्टासों कराएं और अल्टासों कराने के बाद वह रिपोर्ट मेरे नीचे दिएगे नंबर पर वर्टसप करें उस रिपोर्ट्स पो देखने के बाद मैं आपको बता पाऊंगा कि आपको वेरिकोसिल है या नहीं वेरिकोसिल छे तरह का होता है इसमें शुरू में माइड वेरिकोसिल होता है फर्स्ट ग्रेड वेरिकोसिल होता है माइड और फर्स्ट ग्रेड में कई बार हमको पता नहीं लगता कि हमें वेरिकोसिल है उसके बस सेकिंड ग्रेड थर्ड ग्रेड फॉर्थ ग्रेड फिफ् जड़ से ठीक नहीं होगा तो यह दीरे-दीरे बढ़ेगा और आपको अंड़ कोश में इस तरह की दिखते देगा अगर आप या आपको कोई रिष्टेदार इस तरह की समस्य से पीडित है तो हमारे नीचे दिएगे नंबर पर परसप करें उसके बारें पूरी जानकारी प्राप्त करें और जो भी संभव होगा अगर आप इस बारे में और अजिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो मेरे दिएगे नीचे दिएगे नंबर पर वर्टसप करें कोल करें आपको प्रामर्श ने शुर्क दिया जाएगा और इसका जो भी संभव इलाज होगा वो किया जाएगा जय हिंद जय भारत जय आईवेट